नमस्ते मेरे दोस्तों, आज मैं आज मैं लाई हूँ आपके लिए Chhanch bhindi. तो Chhanch bhindi की नई रेसिपी है जो बहुत खाने में बहुत टेस्टी लगती है और बहुत बड़ी, बनाना भी बहुत आसान है और कुछ नहीं बाज़ार से लाना है, घर के ही सामान से बन जाता है। तो चलिए शुरू करते हैं। ये मैंने भिंडी ली है, थोड़ी सी भिंडी भी आप ले सकते हैं, ज़्यादा भी ले सकते हैं, आप आपकी क्वांटिटी के हिसाब से आप जितना बनाना चाहते हैं उस हिसाब से आप ले सकते हैं। तो मैंने ये हरी ताज़ी भिंडी ली है और उसे अच्छे से मैंने धो के पोंछ लिया है और पोंछने के बाद फिर मैंने ये काट ली है। तो अगर आपको हो सके तो थोड़ी सी देर कपड़े पे फैला दीजिएगा ताकि मतलब पूरी तरह से अच्छे से सूख जाएगी तो चिपचिपाहट कम लगेगी। तो ये मैंने इस तरीके से मैंने ये काट ली है और फिर उसके बाद मैंने ये तेल डाला है कढ़ाई में। देखिए तेल थोड़ा सा ज़्यादा लगता है इसमें भिंडी में, क्योंकि ये चिपचिपाहट रहती है इसमें, तो इसलिए थोड़ा ज़्यादा ही तेल लगता है। तो ये देखिए मैं इतना तेल डाल रही हूँ। और राई जीरा, तेल गरम हो गया, अब राई जीरा का तड़का लगाएंगे हम इसमें। और ये देखिए राई जीरा तड़क गया है, आज धीमी रखेंगे। अब इसमें भिंडी डाल देंगे, कटी हुई भिंडी डाल देंगे इसमें और अच्छे से हम चला देंगे इसे अब भिंडी को। और ये देखिए ये भिंडी इस तरीके से मैंने दो तीन बार मैंने मैंने भी बीच बीच में चाल चाल के मैंने बीच बीच में देखा था इसे, चा, चालती रही मैं ताकि जले नहीं, इसलिए आप थोड़ा बीच बीच में आप उसे देखते रहिएगा, चलाते रहिएगा और आज धीमी रखिएगा। और अब क्या करेंगे, अभी भिंडी हो गई है तो अब इसे हम, अब थोड़ा सा हमने एक चम्मच बेसन डाला है और मिर्ची स्वाद अनुसार, नमक स्वाद अनुसार, हल्दी थोड़ी सी और थोड़ा सा हींग पिसा हुआ डाला है हमने, ये भी डाल देंगे इसमें और अच्छे से मिला देंगे। और ये अब ये देखिए हमारी कितनी बढ़िया सी मस्त लग रही है ना भिंडी, बिल्कुल एकदम नए तरीके की रेसिपी है ये Chhanch bhindi की। तो और अब क्या करेंगे हम इसमें, थोड़ी देर हम इसे ढक देंगे ताकि अच्छे से और बची कुची कसर, जैसे अभी हमने मसाले वगैरह डाले ना, बेसन डाला, मसाले डाला, तो थोड़े से अच्छे से अब उसमें मिल जाए, इसलिए हमें थोड़ा सा ये कोशिश करनी है। अगर नहीं, आप अगर आप ऐसा करना चाहते हैं तो थोड़ा ज़्यादा तेल डालना पड़ेगा आपको। ये मैंने कम तेल में ही करा है, ज़्यादा तेल भी नहीं लगा, इसलिए मैंने थोड़ा सा ढक दिया है ताकि वो भाप जो रहती है ना उसके उसके अंदर रहेगा तो मसाला अच्छे से मिल जाएगा। और अगर आप ऐसी प्रोसेस ये नहीं करना चाहते हैं, आप ढक के नहीं करना चाहते हैं, तो आप थोड़ी थोड़ा तेल और ज़्यादा लगेगा आपको फिर, ताकि मसाले भी तो आपको पकना चाहिए ना। चलिए अब ये देखिए हो गए हमारे पूरी तरीके से भिंडी बढ़िया सी मसाले वगैरह सब अच्छे से मिक्स हो गए, अच्छे से पक गए मसाले। और अब क्या करेंगे, अब ये दही, ये छाछ मेरे पास रखा हुआ था, ये करीबन एक कप छाछ मेरे पास बचा है, बचा था। तो मैंने क्या, थोड़ा सा छाछ बचा था ये एक कप मेरे पास, तो करीबन एक कप होगा। तो मैंने क्या किया इसको कि मैंने है ना इसको रख दिया था मैंने, तो रात भर में क्या हुआ कि ये पानी ऊपर ऊपर का मैंने निकाल दिया है और ये नीचे का जो गाढ़ा गाढ़ा छाछ बचता है वो लिया है मैंने ये। तो आप इस तरीके से भी आप ले सकते, बचे हुए छाछ का भी यूज़ हो जाएगा आपका, जो थोड़ा सा आपके पास जो भी बचा है आपके पास, तो आप थोड़ा सा भी छाछ बचा है तो उससे, और अगर नहीं तो आपका मन खाने का है कि Chhanch bhindi खाना है तो आप ऐसे ऐसे छाछ ला के भी बना सकते हैं और बचा हुआ छाछ का भी बना सकते हैं। आप जैसा भी आपका मन करे बनाने का बना सकते हैं। मैंने तो वो छाछ बचा हुआ था मेरे पास थोड़ा सा, तो मैंने उस उसी का यूज़ कर रही हूँ मैं। मैंने पानी निकाल के और नीचे का जो गाढ़ा बचता है छाछ वो मैंने ले लिया है इसमें, वो वाला छाछ डाल रही हूँ मैं, गाढ़ा छाछ। अगर छाछ नहीं डालते तो आप थोड़ा सा दही डाल सकते हैं। मैं तो छाछ का बना रही हूँ और बहुत बढ़िया लगेगी टे छाछ दही से भी बढ़िया लग लगेगी ये वाली रेसिपी Chhanch bhindi की। तो आप जब मेरे मेरे हिसाब से आप बनाइएगा, छाछ से ही बनाइएगा, एक बार बना के देखिएगा आप मेरे तरीके से। तो ये डाल देंगे इसमें हम गाढ़ा वाला छाछ हमारा। और और वही गिलास को धो के मैंने थोड़ा सा पानी डाल रही हूँ इसमें मैं, क्योंकि ज़्यादा खट्टा भी, ज़्यादा खट्टी भी नहीं अच्छी लगती है। अगर आपका छाछ कम हो तो आप थोड़ी पानी डालिए, ज़्यादा खट्टा हो तो ज़्यादा डालिए, क्योंकि हमारा खट्टा ही था तो इसलिए ये डाल दिया। और अब अच्छे से उबाल आ जाएगा इसमें ये। और अब हमने धनिए से हमने सजा दिया है, धनिया डाल दिया वो हमने। ये अब खाने के लिए तैयार है। पूरी से खाइए, पराठे से खाइए, रोटी से खाइए, बहुत बढ़िया लगते हैं छाछ Chhanch bhindi. तो बनाइएगा मेरे तरीके, मेरे नए तरीके से बनाइएगा ये नई रेसिपी, बहुत मज़ा आ जाएगा आपको खाएंगे तो। और बत, बताइएगा मुझे ज़रूर कि आपको मेरी ये नई रेसिपी Chhanch bhindi की कैसी लगी है। तो ये थी फ्रेंड मेरी आज की वीडियो। मेरे चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। अगली बार फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.